Hello my dear students, आज हम करेंगे Worksheet नंबर 120 जो कि है दिनांक 28 नवंबर 2020 के लिए। आज की Worksheet का सब्जेक्ट है English और यह Worksheet है class fifth के लिए। यहाँ आप अपना सेक्शन लिखेंगे। यह Worksheet आपकी टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड पर आधारित है। यहाँ अपना नाम लिखेंगे, यहाँ अपने टीचर का नाम। और आज की Worksheet है आपकी बुक में दिए गए यूनिट 8 Nobody's Friend के बारे में। तो चलिए बच्चों फटाफट शुरू करते हैं। Good morning students, how are you? Good morning बच्चों, आप कैसे हैं? I am sure you like making friends. मुझे पता है आपको दोस्त बनाना अच्छा लगता है। I also love making friends. मुझे भी दोस्त बनाना अच्छा लगता है। तो अब आपके लिए कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, आपको अपने फ्रेंड्स के बारे में बताना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, question number A, how many friends do you have? आपके कितने दोस्त हैं? Write the names of some of your friends. तो आपको आंसर में लिखना है कि आपके कितने दोस्त हैं और अपने कुछ दोस्तों के नाम लिखो। तो आप लिख देंगे I have, आप यहाँ पर लिख देंगे आपके कितने दोस्त हैं, 4 5 6, तो उस तरह से आप यहाँ लिख देंगे friends, I have dash friends, और यहाँ पर आप उनके नाम लिख देंगे अपने कुछ दोस्तों के, और फिर लिखेंगे आर माय फ्रेंड्स। तो ये दो सेंटेंस में आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। अब चलते हैं आगे, question number B, do you like to share your things with your friends? क्या आपको अपनी चीज़ें अपने दोस्तों के साथ शेयर करना अच्छा लगता है, उनके साथ बांटना अच्छा लगता है? Name a few of the things which you share with your friends. कुछ चीज़ों के नाम लिखिए जो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करते हैं, बांटते हैं। तो बच्चों, yes I like to share my things with my friends. हाँ, मुझे अपने दोस्तों के साथ अपनी चीज़ें बांटना अच्छा लगता है। I share my pencil, colours, eraser, toys, books and food with my friends. तो ऐसे ही आप भी उन चीज़ों के नाम लिख देंगे जो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करते हैं। Now next question, question number C. A और बी हमने कर लिए, अब हम सी करेंगे, question number C.
There was a girl, एक लड़की थी। She did not like to share her things with others. उसे अपनी चीज़ें दूसरों के साथ बांटना अच्छा नहीं लगता था। Let us read about her. चलो उसके बारे में पढ़ते हैं। She had some sweets that she would not share. उसके पास कुछ मिठाई थी जो वो शेयर नहीं करती थी। She had a book that she would not lend. उसके पास एक किताब थी जिसे वो किसी को भी नहीं देगी। लैंड मतलब देना, जैसे किसी को उधार देना। She would not let anyone play with her doll. वह किसी को अपनी गुड़िया के साथ नहीं खेलने देती थी। She is Nobody's Friend. वो किसी की भी दोस्त नहीं है। तो हमने उस लड़की के बारे में पढ़ा, तो अब आपको बताना है why does not she have any friends. उसके कोई भी दोस्त क्यों नहीं थे? Why doesn't she have any friends. तो क्यों नहीं थे? क्योंकि वो किसी के साथ अपनी चीज़ें शेयर नहीं करती थी। She didn't have any friends because she did not like to share her things with others. उसके कोई भी दोस्त नहीं थे क्योंकि वो अपनी चीज़ें किसी के साथ शेयर नहीं करती थी। तो हमने एक लड़की के बारे में पढ़ा जो किसी के साथ कुछ भी चीज़ें शेयर नहीं करती थी। तो बच्चों, आपने यहाँ कुछ वर्ड्स भी देखे, जैसे ये क्या है, इसे हम क्या पढ़ेंगे? वुड नॉट या वुडंट। हमने कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म और फुल फॉर्म पढ़ी थी, है ना? देखो यहाँ पर भी आया वुडंट, इसी तरह यहाँ पर डजेंट। तो ये चीज़ें आप छोटी-छोटी जो आप पहले पढ़ चुके हैं, आप रीडिंग करते वक्त उन चीज़ों को ध्यान रखा करें ताकि वो चीज़ें आपको अच्छी तरह से आ जाएं। अब चलेंगे आगे क्वेश्चन नंबर डी पर। क्वेश्चन नंबर डी ये है, write down the sentences by looking at the pictures given below. ये आपको तीन पिक्चर्स दी गई हैं, तो आपको उनके सेंटेंस बनाने हैं, जैसे एक आपको करके दिखाया गया है। The girl is sharing her toys with the boy. लड़की अपने टॉयज़ को, खिलौनों को लड़के के साथ शेयर कर रही है। और इसी तरह आप इसको बताएं, the girl is sharing her book, ये देखो, her book with her friend. लड़की अपनी किताब अपनी दोस्त के साथ शेयर कर रही है। इसी तरह आप इस पिक्चर को देखकर लिखेंगे the boy is sharing his colour with the girl. लड़का अपने कलर लड़की के साथ शेयर कर रहा है। तो ये हमने कर लिया question number D, sentence complete. अब यहाँ पर एक चीज़ देखें, यहाँ तो लिखा हर और यहाँ लिखा हिज, ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि बच्चों ये हम लड़की के बारे में बात कर रहे हैं और जब लड़की के बारे में लिखते हैं तो हम हर का इस्तेमाल करते हैं और यहाँ है लड़का, और जब लड़के के बारे में लिखते हैं तो उसके लिए हिज का इस्तेमाल किया जाता है। इस चीज़ को भी आप ध्यान रख लेंगे। ऐसी चीज़ें हम आगे अच्छे से और पढ़ेंगे। अब आपकी Worksheet के क्वेश्चंस कंप्लीट तो नहीं हुए, रह गया क्वेश्चन नंबर ई। पांच क्वेश्चंस हैं तो अभी हम ई देखेंगे। At the time of COVID-19 pandemic, we should not share our things, but it is the right time to share our feelings, emotions and care with each other. बच्चों, कोविड नाइन्टीन के इस समय में हम अपनी चीज़ें एक दूसरे के साथ शेयर नहीं कर पा रहे और हमें नहीं करनी चाहिए। आप जानते हैं हमें सोशल डिस्टेंस मेंटेन करना है, लेकिन यह सही समय है, राइट टाइम है अपनी फीलिंग्स, अपनी भावनाएं और अपनी केयर, अपनी चिंता दूसरों के लिए एक दूसरे के साथ शेयर करने का। When everything gets better and school reopens, you will get a chance to meet your friends. जब सब कुछ अच्छा हो जाएगा और स्कूल खुलेंगे तो आपको मौका मिलेगा अपने दोस्तों से मिलने का। How will you express your feelings along with maintaining social distance? आप अपनी फीलिंग्स, अपनी भावनाएं अपने दोस्तों के साथ कैसे शेयर करेंगे और इस बात का ध्यान रखते हुए कि सोशल डिस्टेंस मेंटेन करना है। तो इसका आंसर क्या लिखेंगे आप? I will share my feelings with my friends by talking to them. मैं अपनी फीलिंग्स अपने दोस्तों के साथ उनसे बातें करके शेयर करूँगा। I will tell them that I missed my school and friends very much during lockdown. मैं उन्हें बताऊंगा कि मैंने अपने स्कूल को और अपने दोस्तों को बहुत याद किया लॉकडाउन के दौरान। तो बच्चों इस तरह से आप लिख सकते हैं अपना आंसर कि आप कैसे अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करेंगे। तो अब हो गए आपके क्वेश्चंस कंप्लीट। अब चलते हैं आगे अभिभावकों के लिए सुझाव।
बच्चों के साथ अपनी दोस्ती की कहानियाँ साझा करें। तो आप अपने माता पिता से बात करें और उनसे पूछें कि उनके दोस्तों की कहानियाँ, उनकी दोस्ती की कहानियाँ तो आप उनसे बातचीत करके उनकी कहानियाँ सुन सकते हैं। तो ये है बच्चों आपकी आज की Worksheet, आप कीजिए और अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर सेंड कीजिए। Thank you बच्चों, have a nice day and take care.